हलो फ्रेंड्स रादे रादे कैसे हो आप सब लोग मेरे यूटू फैमली देखे मेरा जाड़ो पोच्छ हो गया है ये सुबह मोर्निंग का टाइम है आज बच्छे स्कून ने गए छुट्टी है आज 22 जन्वरी है तो इसलिए युदरा मंदर के लिए छुट्टी है ये मेर देखे वो अंदर भांद रखी है भार थोड़ा मोसम घंदा हो रखहे है दून्द वगेरा हो रखे फ्रेंड्स ये मोसम खराब होने की वज़े से पाड़ी को भी नहीं नंग्रारी में ये देखे मैं यहां खाना बना रही हूं फ्रेंड्स आज चुले पर बना रही हाई यह देखे फ्रेंड्स चुले पर रोटी बहुत अच्छी बनती है यह पहले तो हमारे टाइगर के लिए रोटी बनाऊंगी मैं के बाद में आज आयो दारा मंदर के लिए कुछ अलग सी स्पेसल बनाएंगी क्योंकि साम को तो इनके पापा रहेंगे नहीं डूटी पर चले जाएंगे तो मैं उजे सुबही बनाना इनको कुछ नहीं अच्छा लगता बस दाल चूर्मा खाते हैं इनकी एकी डिमांड है कि दाल चूर्मा बनाना आप तो यह देखे फ्रेंड्स चूर्मे के लिए रोटी बनाई जाती है मोटी रोटी बना रही हूं है किस-किस को नहीं बना रखा है किचन चुल्ले वाड़ा हमने बाहर भैसों की तरफ जहां चकी ओर गंडा सा है जहां रोज कुट्टी काटते हैं वहां बना रखी है यह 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 मैंने कभी कभी परनाती हूं इसमें बैस बड़ी मुस्किल से पांच साथ बरी बनाई है रोटी चुल्ले देखे फ्रेंस बहुत सारा काफी इनन भी है हमारे जलाने के लिए ये भी नहीं है और ऐसा बिनो में सहरोगाला काम हो कि वह यह जला यह नहीं जाता है लोग जलते हैं आराम से कोई दिकत नहीं है लेकिन फ्रेंड अंदर बच्चे स्कूल में जाते हैं तब ही बना लेती ह तो ये थोड़ी बाहर रह गही तो इसलिए मैं यह नहीं लेके आती हूं तो क्योंकि यह रोटी रोटी बना सकते हैं सब्जी का तो कुछ बनाने का है नहीं यह यह देखे फ्रेंड्स यह मेरी मोटी रोटी बन रही हैं पतली तो मैंने बना दी चुट्टे के लिए वह हमारा सेतान है उसको चूर्मा बी डालते हैं लेकिन ज़्यादा नहीं डालते हैं फिरंडस उसको खुजली हो जाती है जिससे बीमारी के लेके आ गई के मिक्सी से हम चूरुमा बना रहे हैं यह फ्रेंड्स बहुत ज्यादा बड़ी मुस्किल से पिसता है इसके अंदर यह चूरुमा क्योंकि इसको इलाना पड़ता है यह जाम कर देती है इसको यह देखो बन गया अभी इसमें मैंने घी डाल दिया है और यह घ अच्छा लगता है देसी वह सब बताना है हमारे सब बच्चों को भी इनके पापा को भी आ जाओ आप लोग भी खा लो गी यह देसी घी के जिसको भी खाना हो आजओ प्लीज यह हमारा इनके पापा ने सुबह ही दो फैर के बाद में पूजन स्टार्ट कर दिया था क्यों कि मेरे को जाना है इसलिए इनोंने पहले ही साम के टाइम पे ही जल्दी पूजन का स्टार्ट कर दिया प्रोग्रम यह देखी फ्रेंड्स पूजन के लिए हमने सब कुछ रड़ी कर लिया है यह अब रोज नहीं आएगी फ्रेंड्स पहले पूरी लाइट नहीं जला रखे थी हम लोगों ने अब अच्छे से लाइट जल गई है यह देखो बेटी ऐसे हो रखे सर्दी लग रही इसको यह बोली है बार बार यह इटर कनर के पास में रहते हैं फ्रेंड्स बैया को बता रही है कि बैया यह यह लाइट वाली भी जला दो यह इधर से भी जला दो यह इसके पापा ने दीपक लगा दिया है यह देखे फ्रेंड्स हमारे फोजे साब आराम से करते हैं ये देखो अब दाटी लगा रहे हैं बहुत अच्छा लगता है सब साथ में मिलके ऐसे पूजयन करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है हमारे गुर्देव जी की पूजया करते हैं और किसी को नहीं मानते ये हमारे गुर्देव इतने अच्छे हैं कि इनका ध्यान मेडिटेशन करने से दो टाइम करने से जिसको भी कोई भी ऐसी बीमारी हो जिसके ठीक नहीं हो रही हो डॉक्टरों ने बिल्कुल उसको ना केलियर कर दिया हो ठीक नहीं होगी वो प्लीज एक बर संपरक कर सकता है इसे कोमेंट करके कि इसका संजिवनी मंतर है गुर्देव जी का वो आप लोगों तो कहम पूंचास के इसके मंतर में इतनी पावर शक्ति होती है कि इसका बस मंतर लेते ही वो बिमारी अपने आप नीमीत रूप से कटने लग जाती है और कलिए जाने के जुर्द नहीं है दान दक्ष्ना करने के जुर्द नहीं है गर्द में बैटके वो मंतरखुद को ही जपना है और ऐसा नहीं है कि गुरु और přिता फुर्द है क्यों हो आप फाप ला रक्ते वहिस corrug यह नहीं है ये गुरुदेव इस दर्थी पे नहीं है ये बिस ओनली इनका नमंतर ही चलता है और कुछ नहीं है फ्रेंट्स ये देखो हमारी पूजय नो रखिये बहुत अच्छे से हम किसी के पूजय नहीं करते हैं बिस इनके अंदर हमें सब कुछ दिखाई देता है और इस ये से भी पैचानता हो लेकिन वह वाला मेडिटेशन है जिससे मोक्स की प्राप्ती होती है ये देखिए फ्रेंट्स हमारी दीपक वगिरा चल गया है जल गया है और अब हम पूजया रडी कर रहे हैं ये बेटा अपने पापा के फोन से फोटो ले रहा है इसके पापा को भी अपने फेस्बूक पे लगानी है फोटो ये देखिए फ्रेंट्स ये बेटा बहुत कमाता है चोर है ये एकदम से वीडियो के अंदर आता ही नहीं है इसको सरम आती है बहुत ज़दा ये देखो इसके पापा चेक करें को या अच्छी लिए या नहीं लिए आपने फोटो ये देखो फ्रेंट्स मैं उसमें वो संदूर डाल रही हूं टिक्के के लिए क्योंकि हमारे या तिलग करते हैं कोई भी पुजन करते हैं उसमें तिलग जरूर चलता है किस-किस के या कोमेंट में बताना आप लोगों के अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सेर सब्सक्राइब करना फ्रेंट्स एक दूसरे के सयोग से ही आगे ब्लोक्स चलता है आप लोगों के लिए नहीं नहीं होंगी मैं कोमेंट में बताते रहना यह देखे फ्रेंट्स आज मेरा सिलाई का काम भी नहीं हुआ क्योंकि कपड़े बहुत सारे हैं भार के आ रखे हैं और इसलिए नहीं बना पाती हूं मैं यह कपड़ों का एड़ तो ब्लोक्स करी ही नहीं पाती हूं क्या-क्या डिजैन डेकुरिशन करती हूं बहुत काफ कि फ्रेंट्स हमारा इनके पापा बोल रहे हैं कि हम एक आर्ति करेंगे छोटी सिक तो उसके लिए यह आयुद्धारा मंदर के आर्ति उतनके ढूंड रहे हैं अपने फॉन से क्योंकि फ्रेंट्स हम और तो कुछ करते नहीं है राम ही है हमारे गुर्देव का नाम भी राम नाम एक ही है इनका कुछ नहीं हो डादा और क्रिशन का मंतर है ऐसा कोई उसमें बंदिस नहीं है हमारे मंतर में कि हम किसी को नहीं बता सकते हैं हमारे गुर्देव जी ने उसको खुला चैलेंज कर रख है सबको बताओ ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंट्स बहुत अच्छा कुछ भी बिमारी जैसे डाक्टरों ने एड्स और कैंसर का कोई इलाज नहीं है तो हमारे गुर्देव के मंतर से वो सब कुछ इलाज है जिसको भी कोई भी प्रेशा नहीं हो प्लीज एक बर कॉमेंट में बताना वो आप लोगों तक हो मंतर पहुंच जाएगा वैसे मैंन अब बेटी तिलक लगवाएगे यह बेटी को लगा दिया तिलक यह चुटकी सी सबसे आगे रहती है यह बेटे को लगा रही हूं मैं तिलक यह देखिए अब इनके पापा की बारी है अब मेरी बारी आएगी यह देखिए फ्रेंड्स हमारी आप उजन करते हैं वो तिलक मस्तक पे लगाने के बाद में हम सिंदूर में भी लगाते हैं यह हमारी आरती स्टार्ट हो गई है अब इस टेम हमारती कर रहे हैं फ्रेंड्स सब लोग अपनी अपने आरते के लिए रेडी हो गए हैं मेरा बीच में कारिकर मैं ऐसे चलता रहता है और मैं ऐसे जलाती रहती हैं कभी कुछ कभी कुछ यह देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छे से जगमगा के पुजन चल रहा है हमने छोटा सा पुजन किया है फ्रेंड इनको डूटी पर जाना है डूटी तो डूटी है क्या करें यही तो है कि आप तो हैं घर पे और नहीं भी रहेंगे डूटी से तो क्या करें हमें करना पड़ता है सब कुछ तब तक पास में हैं डूटी से तो इतने मजे हैं उसके बाद में दूर चले जाएंगे तो अगर आदमी के कुछ नहीं कर सकती यह देखे फ्रेंड्स कितने अच्छे से यह पूरी आर्थि करते हैं भक्ती बाव में पूरा विश्वा सकते हैं मेरा कुछ चर चलता रहता है यह देखो फ्रेंड्स किस किस के यहां क्या क्या बनाया है कोमेंट में बताना हाई कर रहे बेटा कोमेंट में तो प्लीज जरूर बताना किस के यहां आ जायो दरामंदर के लिए किस किस के गर में क्या क्या बनाया है जो भी वीडियो में जुड़े और प्लीज जो भी इस वी मज़ा नहीं आता है कोई छोटी छोटी क्लिप देखके रह जाता है तो ऐसे मज़ा नहीं आता है मज़ा तब ही आता है जब पूरी वीडियो को कोई देखता है वोच करता है कोमेंट करता है तो अच्छा लगता है कोमेंट करता है तो कि हाँ कोई है हमारे जैसा कि हमारी वीडियो को फसंद करता है भई हम साधारण है ऐसा तो है नहीं कि हम ये कुछ अलग अलग पकवान बन कि आपके वह करते हैं तो सदा रणाय साधान जींवन जीते हैं ऐसा कुछ हाए नहीं कि अलग अलग रोज अलग कुछ डिस्क बनाई बैस अपना पसुपलन खेती डूर्टी चले जाते बच्छे स्कूल चले जाते हैं इतना ही कवर हो पाता है यह देखिए फरेंट से हमारी पूरी पूजन चली रहा है कि फ़क्ति भाव में इनके पापा बहुत जगा ध्यादा ररागते हैं बहुत करते रहते हैं नहीं जिदेखे फ्रेंड्स पूरी पूजन करते हैं बहुत Use अछ डी पूरी आट करें शेरे थ 하 रेकूरेशन करके तब तक नहीं ही क्प्रीट नहीं होता तब तक अपना कार्यकर्म छलाते रहते हैं इस जिसको जिस तरीके से करना है ऐसा कोई बंदिश नहीं है हमारे तू इस तरीके से कर तो यह इस तरीके से जिसको जितना करना है जितना कर पाता है उतना कर लो ऐसा कुछ नहीं है कि किसी के यहां ऐसा होता है न कि नहीं फिक्स है इतनी देर तुमें भी बैठना इतनी देर हमें बैठना है हमारे यहां ऐसा कुछ नहीं है हम इनके पर नाम आपके चर्णों में तो बहुत अच्छा लगता है हमारे गुर्देश जी के चर्णों में बैठके ऐसे कुछ पल स्कून के बिताने में बहुत अच्छा मज़ा लगते है ये देखे फ्रेंड्स बेटी दर उदर देखते ही ये बहुत है कुण सा कर रहा है अपनी पुझा वक्ती कोई नहीं कर रहा है हमारा ऐसा है चलता रहता ह ये देखे फ्रेंड्स बहुत काफी लंबी ब्लोग्स बन गया है आज का क्योंकि आज पूजन भी था कुछ बच्छों ने पटाके भी जलाए भी तो उसके चकर से लंबा ब्लोग मुना आप लोगों को पूरा दिखाने में अच्छा लगता है आप भी हमारी फैमली मेंब हो तो आपके साथ सेयर करने में बहुत अच्छा लगता है यह देखिए फ्रेंड्स हमारी पूजन हो गया है आरती खतम हो चुकी है यह देखा है हमारे इनके पापा जब भी किसी की भी आरती करते तो इनके आसु चलने लग जाते हैं आखों से अब हमारे याँ जो भी पूजन करते हैं उसमें हम सबसे पहले हम धागा बंदवाते हैं यह बेटी को बांद रहे हैं इसके पापा कि बेटी को धागा बांद रहे हैं बेटा अपने पापा के फोन से फोटो बनाएगा इसके पापा अपने अलग फेस्बूक पे डालते रहते हैं यह देखि फ्रेंटिस। यह बेटी को भांद रहे हैं इसके पापाने दागा भांद दिया। है अब इसके पापा मेरे भांद रहे हैं हैं हमारे यह यहां jedoch अंचरो नके पुजं के बाद में हम दागा बांदते हैं दूसरे कोच्छे से यह देखिए प्रेंट्स यह मेरी धागा बन गया अब मैं अपने हस्बेंट को दागा बांदूंगे यह धागा बांदने से ऐसे बोलते हैं कि यह बहुत अच्छा स्कून होता है बैर के पर्तिक होता है यह मैं भांदरी हैं अपने एस्बेंट को हमारा थोड़ा कैमरा दूर रोगा देखिए फ्रेंट्स तब अच्छे से नहीं आ रहा है क्योंकि पास में रखते तो यहां अंदर पूजा रूम के अंदर थोड़ा सा इतना का प्रकस्त नहीं है यह विंडो अगेरा नहीं है यह एकांत भी बना रखा हमने पूजा रूम हमारा बड़ा उसा है पूजा रूम छोटा नहीं है फ्रेंट्स पूरी फैमिली आके इसके पापा का बक्स अबक्से रखें इसमें कैंटीन सामान रहता है यह देखे फ्रेंट्स हमारी पूजा हो गई है आप बेटे को बन देंगे इनके पापा तो बोल रहे हैं कि मारी फोटो बना तो मैं इनकी फोटो बना रही हूं इनके पापा के फोन से क्योंकि पापा को बोचा होता है कि फोटो बार बार में यह ऐसे दिन बार में देखते रहते हैं कि हाँ यह मेरी बेटे के मेरी है उस टाइम हमने यह किया उस टाइम हमने यह किया कि बोल रहे हैं कि खाना जल्दी से मेरे एर पैक कर दे मैं जा रहा हूं कि यह देखे फ्रेंट्स आज कर यह हमारा कंप्लीट हुआ यह बेटी ने सामके टाइम छे बजे के आवास रंगुली डेकुरेशन किया है बेटी ने प्यारी से रंगुली बनाई यह यह हमारे दिये यह दिये जलाए थे आज हमने यह हम यह बेटी जड़ी चुटा रही है यह देखे फ्रेंट्स इसके आँके कितने ही प्यारी लगती हैं यह मैं हूँ जो फूल जड़ी जला रही हूँ कि यह देखे फ्रेंट्स यह जमीन चकर है बार रोस नहीं नहीं है इतनी तो वीडियो अच्छे से नहीं बन पा रही हूँ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो